हेलो दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे sabudane ke bade. Bahot hi आसान तरीके के आसान तरीके से बनाएँगे इसको हम। इसको बनाना बहुत ही इजी है। सबसे पहले हम साबूदाने को रात भर के लिए सोक कर देंगे, उससे जस्ट डबल का पानी डालेंगे। फिर हम मूंगफली के दाने को रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम साबूदाने में उबले हुए आलू डालेंगे। याद रखें आलू उतने ही डालना है जिससे कि हमें एक अच्छी सी बाइंडिंग मिल जाए। फिर उसमें हम धनिया, मिर्ची और भुने हुए मूंगफली दाने का वो जो हम उसको ग्राइंड करेंगे वो मिक्सर डालेंगे। फिर हम सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसमें हम डालेंगे नमक अपने स्वाद अनुसार, फिर उसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर उसकी आंच स्लो कर लीजिएगा। उसमें हम बड़े बना बना के डाल देंगे। फिर उनको धीमी आंच पे तलते रहेंगे। अगर हम तेज़ आंच पे तलेंगे तो वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से उनका कलर ब्राउन हो जाएगा। फिर हम एक एक करके सारे बड़ों को फ्राई कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे फ्राई हुए, कितना अच्छा एक कलर आया है और कितना क्रिस्प दिख रहा है। इसको हम सर्व करेंगे टमाटर की चटनी के साथ। Thank you.